Hello everyone, welcome to my channel library affairs. तो बेटा हमने DDC की सीरीज चालू कर दी है, पार्ट वन अपलोड हो चुका है। अब हम आते हैं पार्ट टू पे। तो पार्ट टू जो वीडियो है आपकी, ये अब हम देखेंगे। पार्ट वन में तो मैंने आपको बेसिक चीज़ें बताई थी कि DDC में क्या होता है, कैसे हम, अ, मतलब क्या बेसिक उसके स्टेप्स होते हैं, क्या क्या होता है, क्या DDC की बुक क्या क्या कंटेन करती है। अब हम देखते हैं जो हमारा काम है, जो हमें प्रैक्टिकल में करना है जाके, वो तो सिर्फ आपकी एक जनरल नॉलेज के लिए था। अब यहाँ से हम वो देखेंगे कि आपको प्रैक्टिकल में क्या एक्चुअली में क्या करना है जाके। तो पहले तो आप ये समझ लीजिए कि DDC, DDC क्या है, DDC में हम क्या निकालते हैं। DDC एक बुक है, ठीक है, DDC किताब है और उसकी कितनी वॉल्यूम है, तीन किताबें होती हैं। तो DDC से हम क्या निकालते हैं, हम किसी भी टॉपिक का, किसी भी टाइटल का क्लास नंबर निकालते हैं। ओके, उसी क्लास नंबर से वो बुक अरेंज होती है शेल्फ में इन द लाइब्रेरी। तो DDC हम क्या निकालते हैं, DDC से हम निकालते हैं क्लास नंबर। अब क्लास नंबर को लिखने के, क्लास नंबर हमेशा याद रखिएगा नंबर्स में होगा, वन टू थ्री फोर जो नंबर्स होते हैं आपके, इन्हीं में क्लास नंबर होगा। और क्लास नंबर को लिखने के कुछ रूल्स होते हैं, ये जो नंबर्स हैं इनको लिखने के, इनको अरेंज करने के कुछ रूल्स होते हैं। तो सबसे पहले आप ये देखिए कि जो मैंने आपको बताया था, जो मेन क्लास होती है DDC की, वो तीन डिजिट से डिनोट होती है। मैंने आपको मेन क्लास बताई थी कि नहीं बताई थी, याद करिए। मेन क्लास क्या थी आपकी, ये देखिए फिर से मैं इसमें आपको दिखा के बता देती हूँ। मेन क्लास आपकी कौन सी थी, जो आपकी समरी में जो फर्स्ट क्लास होती है, जो फर्स्ट समरी होती है, वही मेन क्लास होती है। Zero zero zero, one zero zero, two zero zero, मैंने आपको पीडीएफ में भी दिखाया था। दस मेन क्लासें लिखी थी, जीरो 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 से लेके नाइन जीरो जीरो तक, यही आपकी मेन क्लास है। तो इसमें कितने नंबर्स हैं, देखिए one two three, one two three, तो कितने डिजिट है इसमें, थ्री डिजिट। तो main class of DDC is denoted by minimum three digit. Zero zero zero, one zero zero, तीन ही डिजिट होते हैं, ठीक है। तो जैसे कि ये लिखा हुआ, ये देखिए, ये आपकी मेन क्लास है, this is your main class. Okay, इतना जो आप देखेंगे this is your main class. अब हम आ जाते हैं कि अगर मेन क्लास के बाद अगर हमें कोई नंबर लिखना है तो बीच में लग जाएगा डॉट, मतलब कि डॉट हम कितनी डिजिट के बाद यूज करेंगे, थ्री डिजिट के बाद हम क्या यूज करेंगे, डॉट। जैसे देखिए two nine four dot three nine zero. तो अगर हमें डॉट यूज करना है, अगर हमें आगे जाना है, भाई क्लास नंबर ऐसा थोड़ी ना होता है कि सिर्फ थ्री डिजिट का होगा, क्लास नंबर आपका सिक्स डिजिट का, सेवन डिजिट का, नाइन डिजिट का हो सकता है। तो ये जो है हम इस तरीके से जब डॉट यूज करते हैं तो आपका डॉट कितने डिजिट के बाद आएगा, थ्री डिजिट के बाद आपका डॉट आ जाएगा। थर्ड रूल क्या है, अगर हमें स्पेस लेनी है, देखिए जैसे ये नाइन डिजिट का क्लास नंबर है आपका three four five six seven eight nine, nine digit का क्लास नंबर है। अब क्या किया हमने, स्पेस, स्पेस जो आप लेते हैं वो कितने डिजिट्स के बाद लेते हैं, सिक्स डिजिट के बाद आप स्पेस लेते हैं।
One two three four five six और ये देखिए छोटू सा आपने स्पेस लिया और उसके बाद बाकी के तीन डिजिट आप लिखेंगे या बाकी के नंबर्स आप लिखेंगे जितने भी डिजिट आए। तो ये एक फॉर्मेट है क्लास नंबर को लिखने का। लेकिन आप ये समझ लीजिए थर्ड वाला पॉइंट आपके लिए इतना यूजफुल नहीं, क्योंकि आप इतनी बड़ी ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं आएगा कि आपका क्लास नंबर इतना बड़ा हो जाएगा। मैक्सिमम आपका क्लास नंबर इस तरीके से रहेगा या इस तरीके से रहने वाला है, तीन डिजिट, उसके बाद एक या दो पॉइंट के बाद एक या दो डिजिट का नंबर। और हाँ, ये बात एक ध्यान रखिएगा कि DDC का जो क्लास नंबर है, आप ये बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा कि मेरा एकदम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट आ जाए, क्योंकि जब हम लोग लाइब्रेरीज में वर्क करते हैं वहाँ पे DDC को यूज़ करते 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 चीज़ें बहुत अच्छे से आ जाती हैं। लेकिन एज आप लोग अभी BLIS के स्टूडेंट हैं सिर्फ, और आप लोग अभी फर्स्ट टाइम को DDC को पहली बार देखेंगे, एक्सेस करेंगे पहली बार, तो अगर आपका आंसर बेटा अप्रॉक्स में भी आता है ना, अप्रॉक्स मान लीजिए nine one seven three six होता तो nine one seven dot three तक भी अगर आप आ गए ना, तो आप समझ लीजिए कि आपको अच्छे खासे मार्क्स उस क्वेश्चन के ऊपर मिल जाएंगे। क्योंकि IGNOU है उसको भी इतना पता है कि आप डिस्टेंस से कोर्स कर रहे हैं, आपने कभी DDC को एक्सेस नहीं किया, कभी टच नहीं किया, कभी देखा नहीं, तो एकदम आप प्रोफेशनल की तरह उस पर वर्क ऑन नहीं कर सकते हैं। तो इसमें टेंशन मत लीजिएगा, अगर आपका अप्रॉक्स आंसर भी आ जाता है तो you will get good marks. मेरे खुद इतने नोन में स्टूडेंट्स हैं, उन्होंने अप्रॉक्स आंसर्स लिखे हैं और उनको जो है, अ, सेवेंटी मार्क्स में they have got fifty, fifty five, sixty, तो आपको अच्छे से मिल जाएगा। बस इसको DDC को समझ लीजिए कि इसको अप्रॉक्स में आपको लगभग आपको वहां तक पहुंच जाना है। और बाकी आपका double A C R, two R और मार्क ट्वेंटी वन तो आपका ईजी है, वो आप फॉर्मेट बस समझ लीजिए और वहां बना दीजिएगा जाकर, ठीक है। तो चलिए अब इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं, क्योंकि DDC बिना एग्जाम्पल के तो समझने वाली ही चीज नहीं है। तो चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं। देखिए ये मैंने आपके लिए एक क्वेश्चन निकाला है। क्वेश्चन वन है आपका फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स। मान लीजिए ये दिया होगा आपको क्वेश्चन कि फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स का क्या निकालिए, क्लास नंबर निकालिए और उसका डिजिट बाय डिजिट एनालिसिस करके लिखिए। अब ये क्या होता है, देखिए क्वेश्चन पेपर में आपको इस तरीके का बॉक्स बना हुआ मिलेगा, जितनी ये वाला ये लिखा होगा, ये लिखा होगा, सब कुछ, सिर्फ आपको ये सेकंड बॉक्स में क्लास नंबर और ये चीजें खुद लिखनी है। जो मैंने ये ब्लू पेन से दोनों चीजें मेंशन करी हैं ये आपको खुद लिखनी है वहां पे, बाकी सब कुछ आपको लिखा हुआ मिलेगा। तो इसमें क्या है, फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स, यही आपको टाइटल दिया हुआ है, इसका यहाँ पर आपको क्लास नंबर लिखना होगा और यहाँ पे डिजिट बाय डिजिट एनालिसिस करना है। डिजिट बाय डिजिट एनालिसिस क्या होता है कि आपको ये क्लास नंबर कैसे मिला, पहले आप कहाँ गए, फिर आपने क्या निकाला, फिर आप कैसे, मतलब जैसे मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल इस क्लास को, इस क्लास नंबर को निकालने के लिए हम जो है पहले थ्री हंड्रेड वाली मेन क्लास में गए, तो थ्री हंड्रेड वाली मेन क्लास हमने लिख दिया कि सोशल साइंस। अभी मैं आपको सब निकालना बताऊंगी, ये सिर्फ आपको भी एग्जाम्पल है समझाने के लिए कि हम क्या करते हैं।
तो 300 की मेन क्लास में गए, याद है आपको main class first summary 000, 100, 200, 300, ये वही है 300। और 300 का क्या नाम था? Social sciences. अब अब कॉमन सी दिमाग लगा के सोचिए, फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स आपका टॉपिक है, ये आपको अपनी बुद्धि से ही लगा के सोचना होगा, ये वहां कोई बताएगा नहीं, इसका कोई रूल नहीं कि नहीं नहीं आप यहाँ चले जाइए आपको आंसर मिल जाएगा। ये आपको अपना माइंड को यूज करके ही कि इकोनॉमिक्स है। अब आपको सोचिए इकोनॉमिक्स किस टॉपिक में आता है, इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स आपका सोशल साइंसेस का टॉपिक है। सोशल साइंस में होते हैं ना history, geography, politics and economics, ये चार हिस्से हैं सोशल साइंस के। तो सोशल साइंस का फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स है, तो पहले इकोनॉमिक्स से सोचिए कि मेरे को सोशल साइंस मेन क्लास, मेरे को सोशल साइंस में जाना है, तो अब मेन क्लास सोशल साइंस में आ गए। अब उससे आप क्या करेंगे, जब आपको पता है ना मेन, जब हम, अ, DDC देखते हैं तो जो मेन क्लास होती है उसके फिर से 10 पार्ट डिवाइड हो जाते हैं, तो फिर से आप उस 10 पार्ट में देखेंगे, अच्छा 300 में देखें हम क्या है, तो 300 में जब आप 330 पे जाएंगे तो वहां पे आपको इकोनॉमिक्स वर्ड दिखाई दे जाएगा, क्योंकि फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स है तो इकोनॉमिक्स के अंदर ही आएगा ना, कोई भी टॉपिक है फाइनेंस इकोनॉमिक्स है तो इकोनॉमिक्स के अंदर ही फाइनेंस वाला टॉपिक होगा। तो फिर उसके बाद आप क्या करेंगे, 330 से फिर आप इसके अंदर जाएंगे। मैंने क्या बताया था, पहले 10 के 10 और बनते हैं तो 100, फिर 100 के 10 और बन जाते हैं मतलब 1000। तो फिर से आप इसमें गए, जब इसके पार्ट्स में जाएंगे आप तो आप देखेंगे 332 पे आपको सीधा लिखा हुआ दिख जाएगा फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स। यही है आपका डिजिट बाय डिजिट एनालिसिस, मतलब कि आप पहले कहाँ गए, फिर कहाँ गए, फिर मतलब ये क्लास नंबर आपका कैसे आया है ये आपको लिखना है, ठीक है। तो अब इसके लिए क्या करते हैं, अभी तो मैंने आपको ओरल वर्बल बता दिया है, लेकिन वहां पे आप कैसे ढूंढेंगे ये अभी मैं आपको पीडीएफ में बता रही हूँ, आप उसको ध्यान से सुनिएगा। और इतना जो पार्ट है आपका, इसका एक बार आप नोट कर लीजिए अपनी नोटबुक में, ताकि आपको पता चल जाए कि हमने कैसे किया। चलिए पीडीएफ में देखते हैं।
तो देखिए अब हम लोग आ गए हैं अपने पीडीएफ में। आप जब वहाँ पे आपको बुक मिलेगी तो आप सबसे पहले कहाँ जाएंगे, मैंने आपको बता रखा है, आप सबसे पहले फर्स्ट समरी में जाएंगे, मतलब अपनी मेन क्लास में जाएंगे। अब मैं बार-बार आपको फर्स्ट समरी नहीं बोलूँगी, अब मैं बोलूँगी आप मेन क्लास में जाइए। तो मेन क्लास में आ गए, चलिए मेन क्लास में, मेन क्लास कितनी है हमारी, 10 मेन क्लास है, 000 से लेके 900 तक होती है मेन क्लास। तो मेन क्लास, अब क्वेश्चन अपना रिकॉल करिए, क्वेश्चन था फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स, तो मैंने आपको बताया अपनी दिमाग से सोचिए इकोनॉमिक्स के सब्जेक्ट में आएगा, इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स आएगा आपका सोशल साइंसेज में। तो इसमें देखिए कहीं आपको सोशल साइंस दिख रहा है, देखिए zero zero generalities, philosophy, religion, social science, 300 में सोशल साइंस है, मिल गया हमको सोशल साइंस। अब सोशल साइंस से आप सोचिए कि मुझे सोशल साइंस के किस पार्ट में जाना है, तो मेरे को सोशल साइंस के इकोनॉमिक्स पार्ट में जाना है। तो आप क्या करेंगे, आप मेन क्लास से किस में जाएंगे, आप जो सेकंड समरी है, जो मेन क्लास के हंड्रेड डिवीजन है, आप उसमें चले जाएंगे। वहाँ पे आपने कितने सोशल साइंस को किस नंबर पे सेलेक्ट किया था, थ्री हंड्रेड पे। तो इसमें आ जाते हैं हम थ्री हंड्रेड पे ही, ये आ गए, ये देखिए आ गए हम लोग थ्री हंड्रेड पे। अब थ्री हंड्रेड पे देखिए, थ्री हंड्रेड में three hundred ten statistics, three hundred twenty political science, three hundred thirty economics. आ गए इकोनॉमिक्स में। अब इकोनॉमिक्स में कौन सी इकोनॉमिक्स देखनी है हमको, फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स। तो हमको यहाँ पे इकोनॉमिक्स मिल गया। अब हमें क्या करना है, अब हमें जो हम ये सेकंड समरी से किस में जाएंगे, थर्ड समरी में, मतलब जो इसकी टेन डिविजन्स और होते हैं, ये आ गई थर्ड समरी। तो यहाँ पे हम किस पे गए थे, थ्री थर्टी पे इकोनॉमिक्स लिखा था। अब हम थ्री थर्टी ढूंढते हैं पहले तो इसमें। तो यहाँ पे देखिए इसमें नहीं है थ्री थर्टी, थ्री थर्टी ढूंढना है, जीरो जीरो है इसमें, इसमें देखिए इसमें नहीं है आपकी वन, वन हंड्रेड है, ये है थ्री हंड्रेड थर्टी नंबर ढूंढिए, देखिए इसमें भी नहीं है, तो two eighty, two eighty seven, two nine nine तक यहाँ पे है। अब यहाँ देखिए आपको यहाँ पे शायद थ्री थर्टी मिल जाएगा, ये देखिए मिल गया, ये देखिए ये मिला थ्री थर्टी, ये देखिए आया थ्री थर्टी इकोनॉमिक्स, आ गए थ्री थर्टी पे। अब कौन सा ढूंढना है हमें, फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स। तो देखिए कहीं मिल, इसमें मिल रहा है, देखिए थ्री थर्टी वन पे लेबर इकोनॉमिक्स, थ्री थर्टी टू पे फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स, आ गए three thirty two financial economics. मतलब आपका फाइनल क्लास नंबर, ये जो फाइनली जब हमें मिल जाता है तो हम क्या कहते हैं कि ठीक है हमारा क्लास नंबर हमको मिल गया है। तो अब क्लास नंबर क्या हो गया, थ्री थर्टी टू। बस थ्री थर्टी टू आपको लिख देना है। और जैसे जैसे आप इसमें आए वैसे ही आपको डिजिट बाय डिजिट एनालिसिस कर देनी कि पहले हम थ्री हंड्रेड सोशल साइंस पे गए, फिर थ्री थर्टी पे हम इकोनॉमिक्स पे गए, फिर थ्री थर्टी टू में आप फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स पे आ गए। ये आपका क्वेश्चन वन कंप्लीट हो गया। अब हम क्वेश्चन टू अपना देखेंगे, वैल्यू ऑफ मनी। चलिए देखते हैं। तो चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने आपको बताया है वैल्यू ऑफ मनी। अब वैल्यू ऑफ मनी का क्लास नंबर कैसे ढूंढेंगे, तो सबसे पहले मैंने आपको बता रखा है कि हम लोगों को कहाँ जाना है, फर्स्ट समरी में। आ गए हम लोग फर्स्ट समरी में। फर्स्ट समरी आपके सामने लिखी हुई है, टेन मेन क्लासेस हैं। देखिए ये आ गए फर्स्ट समरी में। अब मनी, आप सोचिए, आप ऊपर का मैंने आंसर लिख रखा है, लेकिन आप बिल्कुल मत सोचिए, आप ये सोचिए कि मनी कहाँ से आया या मनी हमको कहाँ मिलेगा DDC में। दिमाग लगाइए और सोचिए भाई मनी कहाँ मिलेगा, जनरलिटीज़ में मनी नहीं मिलता, उसमें जनरल टॉपिक्स आपके आएंगे, लाइब्रेरी से टॉपिक रिलेटेड आएंगे। फिलोसफी में मनी आपको नहीं मिलेगा, रिलीजन में मनी नहीं मिलेगी, सोशल साइंस में, अब आप देखिए सोशल साइंस में, सोशल साइंस में अगर हम देखें तो जो चार हिस्से होते हैं सोशल साइंस के, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिक्स और इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स हमारा वो सेक्शन है जो मनी से डील करता है।
ठीक है, तो आपको इसमें ब्रेन लगाना है खुद ही। तो हम आ गए सोशल साइंस पे, तो 300 पे आ गए। हमने फर्स्ट समरी से 300 को कलेक्ट कर लिया कि ठीक है भाई 300 पे आ गए हम लोग। 300 को जब हम इससे देखेंगे तो 300 पे आ गए। अब हम आ जाते हैं, अब क्या करेंगे हम लोग, सेकंड समरी में जाएंगे। आ गए सेकंड समरी में, 300 में आइए। 300 में जब हम आए तो 300 में देखिए सोशल साइंस में जब हम आएंगे तो अब हम इसमें क्या देखेंगे, पहला है स्टैटिक्स, then है 320 में पॉलिटिकल साइंस, then 330 पे है इकोनॉमिक्स। तो मैंने आपको क्या बताया था कि इकोनॉमिक्स वो सेक्शन होता है सोशल का जो मनी से डील करता है। तो अब हम 330 पे आ गए। तो अब 330 हो गया, काम हमारा इतना हो गया सेकंड समरी से। अब हम किस पे जाएंगे, अब हम थर्ड समरी पे जाएंगे। थर्ड समरी पे किस पे जाना है, 330 पे। तो यहाँ तो नहीं है, यहाँ पे भी 330 नहीं है, ये 199 तक है, ये 299 तक है, यहाँ मिलेगा हमको 330। ये देखिए ये मिला 330 इकोनॉमिक्स का पार्ट, ये देखिए 330 आपको दिख रहा है। अब 330 में अब आप देखिए इसमें देखना चालू करिए, 331 labour economics, 332 financial economics. Financial economics मतलब फाइनेंस, फाइनेंस क्या होता है हमारा, फाइनेंस का काम जहाँ होता है एवरीथिंग वहाँ पे क्या होता है, there everything is done in money related work, या वहाँ पे मनी रिलेटेड वर्क किया जाता है। एवरीथिंग is, जो भी होता है फाइनेंस में everything is being done in money. तो ठीक है भाई, हम 332 पर आ गए। 332 पे जब हम आए, अब हम क्या करें, अभी तो हमारा क्वेश्चन का तो आंसर मिला ही नहीं, वैल्यू ऑफ मनी। तब 332 में जब हम आ गए तो क्या हुआ, अब फर्स्ट, फर्स्ट समरी में आ गए हम, सेकंड समरी में आ गए, थर्ड समरी में आ गए। अब थर्ड समरी के बाद जब हमें थर्ड समरी में भी आंसर नहीं मिलेगा तो हम वॉल्यूम 1 तो हमारी यहीं ख़त्म हो जाती है समरीज पे, तो अब हम वॉल्यूम 2 पे जाएंगे। आप वॉल्यूम 2 की बुक खोलेंगे अपनी, जब आप इतना ढूंढ लेंगे और वॉल्यूम 1 में आपको नहीं मिलेगा अपना आंसर, तो आप वॉल्यूम 1 की बुक बंद कर देंगे, लेकिन इस आंसर को भूलेंगे नहीं। 330 को अपने माइंड में रखेंगे कि 332 पे मैंने छोड़ा था वहाँ पर, और 332 से आप जाएंगे अपनी नेक्स्ट वॉल्यूम में, जो कौन सी थी, शेड्यूल्स की। मैंने क्या बताया था, समरी का ही डिस्क्रिप्शन डिटेल में दिया रहता है शेड्यूल में, मतलब जो चीज़ आपको समरी में नहीं मिली है वो चीज़ आपको मिलेगी जाकर शेड्यूल में। तो हम लोग अब किस पे जाएंगे, वॉल्यूम 2 में, जो कि है शेड्यूल। तो चलिए फिर हम लोग वॉल्यूम 2 पे चलते हैं, जो कि है शेड्यूल। ये देखिए, ये अब हम आ गए वॉल्यूम 2 शेड्यूल पे, मतलब आप, जैसे मैंने दूसरी पीडीएफ खोली ऐसे वहाँ पे आप दूसरी बुक खोलेंगे, वॉल्यूम 2 शेड्यूल। ठीक है भाई, हमने वहाँ पे कहाँ पे छोड़ा था वो माइंड में नंबर नहीं भूलना है। अगर आपको, आप भूल जाएंगे तो आपको कहीं पे साइड में, अ, क्वेश्चन पेपर में, वैसे तो क्वेश्चन पेपर आपको नहीं मिलेगा, वो लोग वापस डिपॉजिट कर लेंगे, लेकिन पेंसिल से आप कहीं साइड में लिख दीजिएगा कि मैंने वॉल्यूम 1 वाला पॉइंट कहाँ छोड़ा था। तो हमने छोड़ा था 332 पे। 332 पे कौन सा छोड़ा था, फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स पे छोड़ा था। अब हम उसके आगे का तो हमको वहाँ मिला नहीं, तो अब हम उसके आगे का वॉल्यूम 2 शेड्यूल्स में ढूंढेंगे। ठीक है, तो चलिए फिर ढूंढते हैं। तो वॉल्यूम टू शेड्यूल खोला हमने। अब कहाँ जाना है? थ्री थर्टी टू पे। अब इसमें भी पहले हमें थ्री थर्टी टू पे ही जाना होगा, तो भाई ठीक है, चलते हैं थ्री थर्टी टू पे। यहाँ से शेड्यूल ओपन हो गया। ओके, अब हम देखिए थ्री थर्टी टू पे कैसे जाएंगे, मैं आपको बताती हूँ। ये देखिए, ये जो ऊपर ये लिखा हुआ है जीरो जीरो वन, जब यहाँ ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन बनी हुई है इसके ऊपर जहाँ पे लिखा होगा थ्री थर्टी टू, आप वहाँ पे सीधे बुक का पेज अपना खोल लीजिएगा। तो जहाँ पे लिखा होगा थ्री थर्टी टू, अब चलिए मैं आपको जैसे दिखाती हूँ, मैं, मैं सीधे वहीं पहुँचती हूँ थ्री थर्टी टू पे। तो चलिए मैं पहुँच जाती हूँ थ्री थर्टी टू पे। देखते हैं हम आए कि नहीं। नहीं, अभी तो हम वन एटी वन पे ही आए हैं, अभी तो हमें थ्री थर्टी टू पे जाना है। ये देखिए, हम्म, ये आ गए हम लोग थ्री थर्टी टू पे स्क्रॉल करते करते। ये देखिए, ये थ्री थर्टी वन आया। ये देखिए, ये टॉप पे हॉरिजॉन्टल लाइन के ऊपर ये देखिए थ्री थर्टी वन लिखा हुआ है, आपका मेंशन है थ्री थर्टी वन। ओके, तो ये देखिए हॉरिजॉन्टल लाइन के ऊपर थ्री थर्टी वन लिखा है, मतलब हम थ्री थर्टी वन पर आ गए हैं, लेकिन अभी हमें कहाँ जाना है, थ्री थर्टी टू पे। तो आप पेज पलटेंगे और हम पहुँच गए, ये देखिए थ्री थर्टी टू पे पहुँचे हम लोग थ्री थर्टी टू पे। ये आ गया थ्री थर्टी टू का पेज शुरू हो गया। अब हम थ्री थर्टी टू पेज की सबसे पहले समरी देखेंगे। थोड़ा सा आपको ब्लैक कलर बोल्ड में वहाँ लिखा दिखाई पड़ेगा। तो थ्री थर्टी टू की हम समरी में आ गए। अब देखिए, अब थ्री थर्टी टू की समरी में देखिए कि हमें कुछ अपने हिसाब का मिल रहा है। क्या मिलना है हमको, क्वेश्चन क्या था याद करिए, वैल्यू ऑफ मनी। तो हमें वहाँ तक फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स तक मिल गया था। अब इसमें फाइनेंस में हमें क्या ढूंढना है, मनी। तो देखिए हम मनी यहाँ पे हमको मिल रही है क्या, देखिए चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं। Three thirty two point one banks and banking, point two specialised banking institution, point three credit and loan institution, point four मिला मनी। देखिए ये मिल गई मनी हमको पॉइंट फोर। ठीक है भाई, वेल एंड गुड, मनी मिल गई हमको। अब क्या करते हैं, अभी भी हमारा क्वेश्चन नहीं मिला है हमको, हम उसके बस नज़दीक जाते जा रहे हैं। अब देखिए अगर मान लीजिए आपको यहाँ तक भी मिल गया पॉइंट फोर तक और आप इसके आगे नहीं ढूंढ पाए, तो आपको यहाँ तक के भी अच्छे खासे मार्क्स मिल जाएंगे। हाँ, फुल ऑन नहीं मिलेंगे कि दस नंबर का क्वेश्चन है तो आपको दस मिल गए, लेकिन हाँ फिर भी आपको सिक्स सेवन एट तक आराम से मिल जाएंगे। ठीक है, तो ये फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला है दस नंबर का, ठीक है। तो आप अब हम आ गए पॉइंट फोर मनी पे, लेकिन अभी हमें आया नहीं, हम पूरा अपना ढूंढेंगे। तो वैल्यू ऑफ मनी, अभी हमें वैल्यू ऑफ मनी ये है आंसर, मनी नहीं है सिर्फ, लेकिन हम मनी तक आ गए। अब हम पॉइंट फोर में चलेंगे इसको ढूंढते ढूंढते।
ओके, तो पॉइंट फोर में वैसे वन क्वेश्चन जब आएगा आपका DDC का तो सिंगल क्वेश्चन जो है वो आपका सेवन मार्क्स ईच होगा। ओके, तो चलिए अब हम पॉइंट फोर में चलते हैं। देखिए यहाँ पॉइंट वन बना हुआ है, देखिए ये देखिए बड़ा सा, ये देखिए बैंक्स एंड बैंकिंग, ऐसे ही आपको डार्क कलर में वहाँ थोड़ा सा हल्का डार्किश दिखेगा, डार्क ब्लैक में, वहाँ पे अब आपको चलना है। पॉइंट वन है लेकिन हमें कहाँ तक जाना है, पॉइंट फोर में। तो चलिए फिर पॉइंट फोर में चलते हैं। पॉइंट वन में आए, ये देखिए ये आ गए हम पॉइंट फोर में, ये देखिए पॉइंट फोर में आए। अब पॉइंट फोर में देखिए कहीं पे आपको लिखा दिखाई दे रहा है वैल्यू ऑफ मनी। अब इस ये वाला आपको यहीं मिलेगा, देखिए कहीं आपको दिखाई दे रहा हो theories, firms, unit, gold, silver coin, token coin, paper money, यहाँ नहीं लिखा है। तो नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। ये देखिए सबसे ऊपर ये आपका आंसर आ गया 332.41, वैल्यू ऑफ मनी लिखा है। अगर मान लीजिए वैल्यू ऑफ मनी क्वेश्चन ना हो के मॉनेटरी पॉलिसी होता तो मॉनेटरी पॉलिसी क्या होता, 332.46, ये आपका मॉनेटरी पॉलिसी हो जाता आंसर। आ गया, मिल गया यहाँ पे आंसर आपको, सॉल्व हो गया हमारा क्वेश्चन। तो याद रखिएगा एंड तक आप नहीं भी पहुंच पा रहे हैं तो आप अप्रॉक्स पहुंच जाइए, पूरा क्वेश्चन गलत नहीं होगा आपको। हाफ, हाफ मार्क्स आप लेके चलिए कि आपको अच्छे खासे हाफ मार्क्स मिल जाएंगे। तो यहाँ पे दो क्वेश्चंस आपको समझ में आ गए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, वहाँ पे हम थोड़े से और typical type of questions discuss करेंगे। अभी तो मैं आपको बेसिक टाइप के बता रही थी, एटलीस्ट आपको निकालना तो आ जाए क्या हमें क्लास नंबर निकालना कैसे, स्टेप बाय स्टेप कैसे चलना है। तो आगे आने वाली वीडियो में हम लोग थोड़े से और टिपिकल टाइप ऑफ क्वेश्चंस करेंगे। ओके, तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Please like and subscribe Library Affairs and please share with your friends and in your groups. Okay, thank you.